हेलो इन्वेस्टर्स, इस वीडियो के अंदर एक से बढ़कर एक धमाकेदार खबर को कवर करूंगा एंड इस वीडियो में मैं आप लोगों को L&T Ltd और HDFC Bank के साथ में टोटल में 12 ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे stock bonus, stock split and dividend announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है ICICI Lombard General Insurance Company Limited। इस कंपनी का जो एनएसई कोड है वो है ICICIGI। आज के ट्रेडिंग सेशन में इस कंपनी के शेयर में हमें 4% से ज्यादा की तेजी देखने को मिली थी, जो कि एक ट्रेडिंग सेशन के हिसाब से काफी मैसिव रिटर्न है या फिर आप कह सकते हैं काफी बढ़िया मोमेंटम है। इस कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था वो 1715 रुपीस का था। अगर कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 6 रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में 6 रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा एंड ये एकदम लेटेस्ट अनाउंसमेंट है। इसी चलते कंपनी ने अभी तक एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस नहीं करी है। जैसी company ex date record date announce करेगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है भारत बिजली लिमिटेड। इस कंपनी का जो एनएसई कोड है वो है BBL। आज के ट्रेडिंग सेशन में इस कंपनी के शेयर में हमें कुछ खास मोमेंटम यहाँ पे देखने को नहीं मिला, एक फ्लैट क्लोजिंग ही इस कंपनी के शेयर पे हमें देखने को मिली। कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था 6670 रुपीस का था। अगर कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो इस कंपनी ने यहाँ पे stock split अनाउंस कर दिया है फाइव इस टू टेन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी के 5 Shares हैं तो वो टोटल में 10 Shares के अंदर में कन्वर्ट हो जाएंगे। आपका हर एक शेयर यहाँ पे 2 Shares में कन्वर्ट हो जाएगा। इन शॉर्ट आपके पास में इस कंपनी के जितने भी Shares होंगे वो सभी के सभी यहाँ पे डबल हो जाएंगे। एंड इस stock split को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अप्रैल यानी कि 24 अप्रैल की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है टाटा कम्युनिकेशंस लिमिटेड। इस कंपनी का जो एनएसई कोड है वो है TATACOMM। आज के ट्रेडिंग सेशन में इस कंपनी के शेयर में हमें 1.5% की गिरावट देखने को मिली और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था वो 1856 रुपीस का था। अगर कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 16.70 रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में सोलह रुपए सत्तर पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। इसको देने की भी एक्स डेट रिकॉर्ड डेट फिलहाल अभी अपकमिंग में है। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा because जैसी एक्स डेट्स और रिकॉर्ड डेट्स आ जाएंगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा।
अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है अनूप इंजीनियरिंग लिमिटेड। इस कंपनी का जो एनएससी कोड है वो है ANUP। आज के ट्रेडिंग सेशन में इस कंपनी के शेयर पे हमें एक परसेंट की तेजी देखने को मिली और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था वो three thousand three hundred and sixty nine rupees का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो इस कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक बोनस अनाउंस कर दिया है वन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको एक शेयर एज अ बोनस मिलेगा। टोटल में जो आपका एक शेयर है वो दो शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। इन शॉर्ट आपके पास में इस कंपनी के जितने भी शेयर्स होंगे वो सभी के सभी यहाँ पे डबल हो जाएंगे, because आपके पास में कंपनी के जितने भी शेयर्स होंगे उतने ही शेयर्स का आपको बोनस दिया जाएगा। एंड इस बोनस को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेंटी थर्ड ऑफ अप्रैल यानी कि तेईस अप्रैल की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है कामधेनु वेंचर्स लिमिटेड। इस कंपनी का जो एनएससी कोड है वो है K A M O P A I N T S यानी कि कैमो पेंट्स। और इस कंपनी का शेयर जो है आज वन सेवेंटी वन रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ था। लगभग डेढ़ परसेंट की गिरावट जो है आज हमें इस कंपनी के शेयर के अंदर में देखने को मिली थी। अगर कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करी जाए तो इस कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक स्प्लिट अनाउंस कर दिया है वन इस टू फाइव के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो वो टोटल में पांच शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हो, आप लोगों का हर एक शेयर यहाँ पे पांच पांच शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस स्टॉक स्प्लिट को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो भी फिलहाल अपकमिंग में है, तो आप लोग डेफिनेटली चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, because जैसे ही एक्स डेट आ जाएगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है HDFC bank limited. Company का जो एनएससी कोड है वो है H D F C B A N K। अभी ये जो वीडियो है मैं मार्केट ओपनिंग से पहले रिकॉर्ड कर रहा हूं, तो जो भी शेयर के प्राइसेस हैं वो कल के ट्रेडिंग सेशन के क्लोज्ड प्राइस हैं। तो कल के सेशन में कंपनी के शेयर पे हमें पॉइंट एट परसेंट का करेक्शन देखने को मिला था और जो शेयर का क्लोजिंग प्राइस था वो one thousand four hundred and ninety six rupees का था। अब यहाँ पे HDFC Bank की तरफ से काफी बड़ी एंड एक काफी अच्छी पॉजिटिव अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली यहाँ पे जेफरीज करके एक काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है and I am damn sure आप लोगों ने जेफरीज का नाम तो डेफिनेटली सुना होगा। हाँ, इंडियन नहीं है, फॉरेन बेस्ड है, यूएसए बेस्ड है, but all over the world, all over the globe काफी ज्यादा जाना माना और काफी ज्यादा वेल रिप्यूटेड है। अब जेफरीज ने जो है यहाँ पे HDFC Bank के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और जो टारगेट प्राइस दिया गया है वो वन थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीस का दिया है। तो लगभग एक हजार चार सौ नब्बे रुपए से लेकर के अठारह सौ रुपए यानी कि एक हजार आठ सौ रुपए तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे जेफरीज एक्सपेक्ट करके चल रहा है HDFC Bank के शेयर के अंदर में। अब ऑलरेडी काफी ज्यादा टाइम हो चुका है HDFC Bank के शेयर में हमें कोई बड़ा अपसाइड मोमेंटम देखने को नहीं मिला। अभी जो एटीन हंड्रेड रुपीस का टारगेट दिया है, काफी हाई पॉसिबिलिटीज ये रहेंगी कि ये जो टारगेट है आपका शॉर्ट टर्म या फिर ज्यादा से ज्यादा मिड टर्म के अंदर में अचीव होता हुआ देखने को मिल जाए। तो डेफिनेटली अगर आप लोग चाहें तो HDFC Bank को आपकी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हैं, क्योंकि बैंकिंग सेक्टर की लीडिंग कंपनी है, टॉप मोस्ट कंपनी है और साथ ही साथ में काफी लंबे टाइम से कोई बड़ा मोमेंटम हमें देखने को नहीं मिला। अच्छे क्वार्टरली रिजल्ट्स कंपनी के अगर आते जाएंगे तो डेफिनेटली शेयर प्राइस भी आपको उसी हिसाब से काफी अच्छी रिकवरी करता हुआ देखने को मिलेगा। बिकॉज कंपनी के जब क्वार्टर थ्री रिजल्ट्स आए थे उसी की वजह से तब से लेके अब तक शेयर जो है कहीं ना कहीं साइडवेज या थोड़ा बहुत करेक्ट होता चला जा रहा है, कोई बड़ा अपसाइड मोमेंटम हमें देखने को नहीं मिल रहा। तो डेफिनेटली HDFC Bank के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा एंड कंपनी के शेयर के ऊपर में नजर बना के रखिएगा। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है L&T Ltd. कंपनी का जो एनएसई कोड है वो है LT। L&T Limited का जो शेयर है आज के ट्रेडिंग सेशन में ज्यादा कोई मोमेंटम दिखाता हुआ देखने को नहीं मिला था एंड क्लोजिंग भी आप कह सकते हैं ऑलमोस्ट हमें फ्लैट ही होती हुई देखने को मिली। कंपनी की अगर क्लोजिंग प्राइस की बात करें तो जो शेयर है 3554 रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ और यहाँ पे L&T Ltd की तरफ से भी एक काफी बड़ी एंड एक काफी पॉजिटिव अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली यहाँ पे जी बिजनेस करके एक काफी जाना माना बिजनेस एनालिस्ट है and I am damn sure आप लोगों ने जी बिजनेस का नाम तो डेफिनेटली सुना होगा। यहाँ पे जी बिजनेस ने जो है L&T Ltd के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया गया है वो 4300 रुपीस का दिया है। तो लगभग तीन हजार पांच सौ पचपन रुपए से लेकर के चार हजार तीन सौ रुपए तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे जी बिजनेस एक्सपेक्ट करके चल रहा है L&T Ltd के शेयर के अंदर में। अब टारगेट तो हमें काफी अच्छा खासा देखने को मिल जाता है, काफी अट्रैक्टिव देखने को मिल जाता है, बट L&T को एज अगर हम कंपनी डिस्कस करें फंडामेंटली फाइनेंशियली डेफिनेटली कंपनी काफी स्ट्रांग है। साथ ही साथ में अगर आप कंपनी के रिजर्व्स की बात करें काफी भरपूर रिजर्व्स मौजूद हैं और जब भी इंडिया की ब्लू चिप कंपनीज की बात करी जाती है definitely L&T Limited top most companies में से एक में आता है। और साथ ही साथ में अगर आप देखेंगे कहीं ना कहीं एक काफी अच्छा लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट ये आपके लिए बन सकता है। पास्ट में भी कंपनी ने अपने इन्वेस्टर्स को काफी अच्छे रिटर्न्स दिए हैं एंड लॉन्ग टर्म में भी काफी हाई पॉसिबिलिटीज रहेंगी कंपनी अपने शेयर होल्डर्स को काफी अच्छे रिटर्न्स डिलीवर करती हुई देखने को मिले। और ये जो चार हजार तीन सौ रुपए का टारगेट है ये आपका मिड टर्म का टारगेट रहने वाला है। तो अगर आप लोग चाहें तो L&T Ltd के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हैं। काफी अच्छी, काफी वेल रिप्यूटेड और काफी बड़ी कंपनी है। तो कहीं ना कहीं देखा जाए आपका जो इन्वेस्टमेंट है यहाँ पे ऑलमोस्ट रिस्क फ्री हो जाता है। तो डेफिनेटली L&T Ltd और HDFC Bank दोनों कंपनीज के शेयर्स पे आपकी नजर बना के रखिएगा। एंड इन दोनों के अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो उस पर्टिकुलर शेयर को आपको उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही। यही बारह स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। प्लीज इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Finomedia के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.